अगर आपका link अच्छी तरीके से tight नहीं होता आपके link में अच्छी तरीके से जोस नहीं आता आपकी संभोग करने की timing मात्र 2-3 मिनट है आप 2-3 मिनट से ज़्यादा संभोग नहीं कर पाते या कई सारे लोगों का तो डालते ही बीर ये निकल जाता है या और कई सारे लोगो थकान है एक बार बीर्य जड़ने के बाद दोबारा लिंग खड़ा ही नहीं होता कितना भी अंदर से जोर लगा लो लेकिन जोस आता ही नहीं तो आज हम आप के लिए एक ऐसी आवसधी लेकर आए हैं जिसका मात्र एक खुराक सेवन कर लो आपका हतियार लोहे जैसा मजबू दोस्तों आपका हमारे नए बीडियो में स्वागत है नामर्दी नपुंसकता हिजड़ापन दूर करने की सबसे फाइदे मंद और सधी अगर आपका बीर्य पानी की तरह पतला हो गया है तो आपके बीर्य को यह गोंद से भी ज़्यादा गाढ़ा कर देगा जिन लोगों बच्पन में गलतियां की हैं ज्यादा हस्त मैथोन किया है ज्यादा मास्टर वेशन किया है ज्यादा हिलाने की वजह से आपका सरीर बिलकुल खोखला हो चुका है आपका सारा बीर्य ज़ड़ने के कारण आपके सरीर में कैलसियम ठकान की समस्या है थोड़ा सा काम करने पर ज़्यादा ठकान आती है और एक बार बीर जड़ने के बाद दोबारा लिंग खड़ा नहीं होता तो आप इस नुस्खे का उपयोग कर लो आपकी सारी गुप्त बीमारियां आसानी से ठीक हो जाएंगी और आप लगातार पूरी रात 5-6 घंटे ठुकाई करते रहेंगे तो चलिए फ्रेंड्स इस अद्भुत नुस्खे के बारे में जाने इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिसिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो ध्यान से देख लो और पहचान लो इस अद्भुत आउसदी को सबसे पहली चीज आपको चाहिए भिंडी भिंडी जो आपके सबजी की दुकान पर आसानी से मिल जाएगी और दूसरी चीज चाहिए आपको लोंग भिंडी और लोंग लोंग आपको किराने की दुकान पर आसानी से मिल जाएगी तो आपको प्रति दिन साम के समय दो भिंडी लेनी है और आपको 100 ग्राम की मातरा में लोंग लेनी है लॉंग आपको अच्छी तरीके से पत्थर की लंगरी में कूट कर पीस कर उसका बिलकुल बारीक तरीके से चुवन कर ले 100 ग्राम की मात्रा में लॉंग का उसके बाद आपको प्रते दिन साम को खाना खाने के बाद बीबी के साथ बिस्तर में जाने से आधा घंटा पहले मतलब 25 से 30 मिनट पहले आपको दो भिंडी लेनी है आपको दो भिंडी को अच्छी तरीके से उसे बीचो बीच फाल देना है उसके बाद आपको एक भिंडी में आधा चम्मच लॉंग का पाउडर और एक भिंडी में आधा चम्मच की मात्रा में लॉंग का पाउडर उसमें अच्छी तरीके से उसके जो कटे हुए जहां से आप फाड़े हैं उसमें अच्छी तरीके से लगा कर उसमें हाथों से अपने भर दें भरने के बाद आपको उस भिंडी को चबा चबा कर खाना है लगभग 10 मिनट तक आपको एक भिंडी 5 मिनट तक लगातार चबा चबा कर तभी आपको उसे निगलना है आप ध्यान रखें यह आपके भिंडी का जो लारवा होता है यह आपके बीर्य को गोंद से भी ज़्यादा गारा बनाता है और यह जो लॉंग है आपके सरीर में एंटिबाइटिक जोंस का काम करता है आपके अंदर जोंस आपकी इच्छा को बढ़ाता है आपके संभोग करन बीबी के साथ बिस्तर में घुश जाओ लगातार 5-6 घंटे ठुकाई करोगे ठोक ठोक कर बीबी का सारा पानी जार दोगे चीखे निकालेगी बीबी पूरी रात अगर आपको यह चोटी सी जानकारी पसंदाई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले इस वीडियो को जादा से जादा दोस्तों रिवेटी में सेर करें ताकि उनको भी लाव मिल सके मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए बाई बाई फ्रेंड